जब हम लिविंग थिंग्स की बात करते हैं तो हम लिविंग थिंग्स के अंदर एनिमल्स एंड प्लांट्स दोनों को जिक्र करते हैं, क्योंकि एनिमल्स एंड प्लांट्स जो हैं वो डिफरेंटली एनवायरनमेंट में रिस्पॉन्ड करते हैं, दैट्स वाई इनकी कोऑर्डिनेशन भी डिफरेंट होती है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि प्लांट्स के अंदर कोऑर्डिनेशन कैसे होती है। अगर मैं प्लांट्स की बात करूं तो प्लांट्स जो है वो एनवायरनमेंट से डिफरेंट behaviour जो है वो शो करते हैं। फॉर एग्जांपल, क्योंकि प्लांट्स एनवायरनमेंट में मूव नहीं कर सकते, चेंज नहीं हो सकते, भाग नहीं सकते, सो दैट्स वाई उनका जो रिस्पॉन्स होता है स्टिमुलस का वो काफ़ी हद तक चेंज होता है एनिमल्स से। कैसे चेंज होता है? एनवायरनमेंट के दो तरीकों के behaviour होते हैं, या तो वो अपनी ग्रोथ को इंक्रीज या डिक्रीज करेंगे because of the external stimulus, या फिर वो अपने पानी के अंदर जो है वो पानी की कंसंट्रेशन की वजह से सेल की टर्जिडिटी इंक्रीज करेंगे या डिक्रीज करेंगे। जैसे अगर आप इन दो प्लांट्स को देखें तो आपको नज़र आ रहा है कि इस प्लांट के अंदर क्योंकि वाटर लेवल जो है वो हाई है, सो दैट्स वाई ये प्लांट जो है ये अपनी ग्रोथ जो है ये अपनी शो कर रहा है और ये प्लांट जो है ये विल्टेड नहीं है, जबकि इसमें ये जो प्लांट है ये अपनी विल्टेड है, which is the behaviour sign कि इसके अंदर जो है वो वाटर डेफिशिएंसी होगी। फिर इस तरह से प्लांट्स के अंदर जो था वो हार्मोन्स क्रिएट हुए हैं और ये हार्मोन्स वो केमिकल्स होते हैं जो कि प्लांट्स के अंदर किसी भी स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड करवाने और किसी भी एक्सटर्नल या इंटरनल स्टिमुलस या प्लांट की ग्रोथ को जो है वो अल्टर करने की कैपेबिलिटी रखते हैं। हार्मोन्स क्योंकि केमिकल्स होते हैं, सो दैट्स वाई इनको क्रिएट करना, इनको रिलीज करना, फिर ये रिलीज होकर अपने टारगेटेड पॉइंट्स पे जाते हैं और फिर वहाँ पे एक्ट करवाते हैं, सो दैट्स वाई ये काफ़ी स्लो प्रोसेस था। लेकिन क्योंकि प्लांट्स जो होते हैं उन्होंने फ़ौरन से हिलना नहीं होता या मूवमेंट नहीं करनी होती, सो दैट्स वाई ये हार्मोनल रिस्पॉन्स प्लांट्स के अंदर जो था वो ग्रोथ या प्लांट्स के अंदर रिस्पॉन्स के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। अगर देखा जाए तो प्लांट्स के अंदर दो मेन किस्म की मूवमेंट होती है और ये मूवमेंट जो है अगर आप प्लांट्स की ग्रोथ को आप मॉनिटर करते रहें या देखते रहें तो आपको जो है ये क्लियरली नज़र आएंगी। फॉर एग्जांपल, किसी भी स्टिमुलस या किसी भी चीज़ की प्रेजेंस या एब्सेंस की वजह से उसकी तरफ मूवमेंट या उसके अवे मूवमेंट को हम लोग ऑटोनॉमिक मूवमेंट कहते हैं। अब ये जो ऑटोनॉमिक मूवमेंट होती है ये प्लांट के किसी भी सर्टेन पार्ट की हो सकती है। फॉर एग्जांपल, जैसे आप लोग शूट और रूट्स को देखो तो जो रूट्स होती हैं वो प्लांट्स की जो रोशनी होती है उसके अवे मूव करती हैं, तो पूरा पौधा रोशनी के अवे नहीं मूव कर रहा है, सिर्फ उसकी जो रूट्स होती हैं वो रोशनी के अगेंस्ट मूव कर रही हैं। बिल्कुल इसी तरह जो आपकी जो है वो शूट्स हैं वो लाइट की तरफ मूव करते हैं, तो ये एक सर्टेन पार्ट की मूवमेंट है। फिर एक पूरे होल पार्ट की movement because of the external stimulus ये भी जो है ये प्लांट्स के अंदर शो होती है। इसकी कॉमन एग्जांपल आप सनफ्लावर को देखें। जैसे आपने सनफ्लावर को देखो तो जैसे जैसे जहाँ जहाँ सूरज की डायरेक्शन होगी वहीं पे जो है सनफ्लावर का जो पूरी बॉडी होगी या पूरी जो डायरेक्शन होगी फेस ऑफ द प्लांट वो जो है वो सन की तरफ जो है वो मूव करना शुरू करेगा। इसी तरह जब आप एक टच मी नॉट प्लांट को टच करते हैं तो उसकी वजह से भी जो मूवमेंट होती है वो because of the external stimulus की वजह से तो वो भी जो है ये प्लांट, प्लांट्स के अंदर जो है ये मूवमेंट नज़र आती है। तो इस तरह से जो प्लांट्स होते हैं वो इन दो तरीकों से एनवायरनमेंट को रिस्पॉन्ड करते हैं और इसके अंदर जो सबसे मेजर रोल प्ले करते हैं वो आपके हार्मोन्स प्ले करते हैं। Thank you.